चलिए बात कर लेते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका ईश्वर जी, स्वागत है आपका।
है जी।
कहाँ से बात कर रहे हैं?
हरियाणा डिस्ट्रिक्ट जींद नरवाना से।
ठीक है, आपका सवाल क्या है?
तो जी मेरे को सिर में दर्द रहता है,
हम्म
बहुत पुराना रोग है। वैसे कमर में थोड़ा बहुत है, तो कालजम दर्द है जी, कई दिन से दिखा रहा है।
ठीक है।
जी।
तो देखिए, एक तो एक्सरसाइज किया करिए जो मैं बता रहा हूँ, रोज़ाना तीन मिनट एक, तीन मिनट दूसरी। तो देखिए ये समझ लीजिए जैसे मैं कर रहा हूँ, आप भी मेरे साथ साथ करिए ऐसे। ये तीन मिनट एक्सरसाइज करनी है रोज़ाना, एक एक मिनट करके करें, तीन मिनट एक साथ कोई नहीं कर पाएगा। एक और एक ये ऐसे ऐसे ज़ोर से यहाँ तक, ये भी तीन मिनट। तो इससे तो गर्दन का दर्द आपका चला जाना चाहिए आइंदा पंद्रह दिन में, अगर आपने मेरा बात को माना। अब रहा कमर का दर्द, तो इसके लिए एक आता है गोंद स्याह, काला गोंद भी कहते हैं इसे। असली लेना, नकली बहुत मिलता है, कड़वा बहुत होता है। और इसे आधा आधा ग्राम अगर आप सेवन करें तो आपको बहुत जल्द फ़ायदा होना मुमकिन है।
अगले कॉलर हैं वेस्ट बंगाल से विश्वास, स्वागत है आपका,
হ্যাঁ डॉक्टर बाबू नमस्कार।
बताइए। जी नमस्कार।
जी आदाब।
হ্যাঁ, আমার সমস্যা আছে, আমার আটচল্লিশ বছর বয়স, আমার সুগার, সুগারের কোনো দাবাই যদি বলতে পারেন।
शुगर है क्या आपको?
हाँ, हमारा शुगर है, पहले तो पाँच सौ गया था, अभी तो नॉर्मल है।
हाँ
फिर शुगर का कोई दवाई है तो?
हाँ। उम्र क्या है आपकी?
अड़तालीस साल।
अड़तालीस साल जी।
हाँ देखिए, शुगर एक बार हो गई तो फिर उसको कंट्रोल रखने की दवाएं हैं, पूरी तरह ठीक नहीं होती है। और जो दवाई ले रहे हैं वो लेते हुए आप वो भी लेते रहें। और एक बहुत मशहूर सिरका है, सिरका जैतून का सिरका, याद रखें जैतून का सिरका। इसे तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच शाम पिया करें, नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद, या दोपहर को खाने के बाद और रात को खाने के बाद पानी में मिला कर लें तो आपकी शुगर कंट्रोल होना मुमकिन है।
हमारे पहले कॉलर हैं इंदौर से कर्नल वर्मा जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार
नमस्कार।
हकीम साहब,
आदाब, जय हिंद शर्मा साहब। वर्मा साहब, आपने भी हक अदा कर दिया। अब मैं तो इंदौर को आप ही के नाम से जानता हूँ। कोई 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 लोग समझते हैं राहत इंदौरी का इंदौर है, लेकिन मैं, मैं जानता हूँ कि कर्नल वर्मा का इंदौर है।
हाँ हाँ, मेरे साथ चार सवाल हैं और जो मेरे इर्द गिर्द लोग बैठे हैं जो पूछना चाहते हैं,
जी जी इरशाद।
तो एक दो सवाल के जवाब तो मोहतरमा ने दे ही, आपसे पूछ ही लिए तो उनमें मिल गया मेरे को।
अच्छा।
जी।
हाँ, जो मैं कहते ना दिल से दिल को राह होती है, तो वो मैं शायद मैं सोच रहा था, वो बोल रही थी।
जी जी जी।
तो ये जो आपने नुस्खे जो बताए थे जैतून का सिरका जो है, पहला तो ये पूछूंगा, अगर इसके बनिस्बत अपन वो अदरक और लहसुन और आप वो एक सिरप बताते हैं ना एच केयर,
हम्म।
तो वो किसी भी मौसम में ले सकते हैं?
जी जी, वो एच केयर सिरप आता है, एच फॉर हार्ट, वो किसी भी मौसम किसी भी मौसम में ले सकते हैं।
तो हाँ,
और वो
तो मतलब सर्दी गर्मी बारिश मतलब उस पर तो असर नहीं होता ना उसका?
ना ना ना, उसमें दरअसल अदरक, लहसुन और नींबू का जूस मिला हुआ होता है, तो वो किसी भी मौसम में ले सकते हैं।
हम्म।
और इसीलिए एक्चुअली ये तो हमारा प्रोडक्ट है। और मेरा तरीका क्या है वर्मा साहब कि मैं प्रोडक्ट बनाना सिखाता हूँ, ये कोई नहीं करता। मैं चाहता हूँ कि लोग खुद बनाना सीखें, ताकि मेरे मरने के बाद भी लोगों को नुस्खे याद रहें और कभी कभी मुझे किसी की दुआ भी मिल जाया करे। तो मैं चाहता हूँ हर घर में एक ऐसा हकीम हो जो मेरे नुस्खे बनाना जानता हो और अपने पूरे ख़ानदान की, पड़ोस की सेवा कर सकता हो। जी बताइए, और क्या सवाल है?
और सवाल दूसरा ये था कि जैसे बच्चे जो बड़ों को तो मैंने जो खुजली के लिए दवा दी तो चार पांच लोगों को बहुत आराम मिला, वो ऊपर वाले का और आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं वो। और दूसरी चीज के गोंद सियाह खाना वाले को दिया था उसको, वो भी बहुत आपको दुआएं दे रहा, मेरे को ऊपर वाले का शुक्रिया अदा कर दिया। लेकिन एक दो तीन बच्चे हैं जो चार पांच साल के, तो उनको खुजली के लिए क्या दे सकते हैं? और दूसरी चीज ये है कि जो गोंद सियाह अपन रगे खुलने के लिए खाते हैं तो ये सिर्फ एक के और तेजी से रगे खोलेगा क्या? और रगे खुलने के बाद में रगे खून पतला रहे उसके लिए आप कोई अच्छा नुस्खा बताएं। ये मेरा सवाल हो गया आज के पूरे।
ठीक है वर्मा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए, मैं भी आपसे बहुत लगाव रखने लगा और मोहतरमा भी आपको याद फरमाती हैं अक्सर। आपकी ये मेहनत किसी की समझ में नहीं आएगी कि आप पहली कॉल लगा देते हैं। अगर मैं भी खुद को अपनी कॉल लगाना चाहूँ तो मैं पहली कॉल नहीं लगा सकता, इतनी कॉल्स आती हैं हमारे पास। तो ये आपकी मोहब्बत मुझे रहती ज़िंदगी तक याद रहेगी। अब ये मोहतरमा भूल जाएं तो और बात है। देखिए, क्या सवाल था आपका? आ, बच्चों को लेके।
बच्चों को लेके। जी,
हाँ, आ, बच्चों के दूध में या पानी में या खाने में आ, आधी चुटकी खाने का सोडा, देखिए ये चुटकी पूरी है और यूं कर लो सीधी तो आधी हो जाएगी, इतना सा खाने का सोडा रोज़ाना दिया करें खुजली के लिए। आ, मुझे उम्मीद है वो बच्चे भी ठीक होना मुमकिन है। और क्या सवाल था?
यही था कि कैसे कैसे वो ठंड के मौसम में अब अपना ख्याल रख सकते हैं, नसें कैसे खुल सकती हैं। जी,
हाँ हाँ, देखिए जो गोंद सियाह है ये नसों को स्ट्रेंथ देता है। स्ट्रेंथ मतलब सख्ती देता है। ऐसे मोड़ी हुई हैं तो ऐसे सीधी कर देगा बिल्कुल, तो ये नसों को सीधी करता है, स्ट्रेंथ देता है। और ये जो सिरप है एच केयर या जैतून का सिरका, ये नसों को अंदर से गंदगी, जो ख़ास तौर पर कोलेस्ट्रॉल जैसी चीज़ें, इनको साफ़ करता है। तो ये समझ लीजिए आप कि हमें नसों को स्ट्रेंथ देनी है, ताकतवर बनाना है या नसों को गंदगी से पाक करना है। तो अगर पैरालिसिस है या नसों में गंदगी है, कोलेस्ट्रॉल है, तो ये सिरप पीना बेहतर है। और अगर नसें कमज़ोर हैं, दबी हुई हैं, तो उनको स्ट्रेंथ देने के लिए गोंद सियाह बेहतर है।
अगले कॉलर हैं जयदीप, स्वागत है आपका। कहाँ से बात कर रहे हैं?
जी नमस्कार, गोंडा से बोल रहे हैं जी।
जी जी बताइए, सवाल करिए।
जी दाद हो गई है, फंगल इन्फेक्शन। दाद
दाद हो गई, फंगल इन्फेक्शन, कहाँ पर बच्चा?
जी पीठ पर हो गई है और काफी समय से, साल भर हो गया सर, और अच्छी नहीं हो रही है। फिर दवा लगाती हूँ, ट्यूब खाने के लिए हर चीज ट्राई करके देख लिया हमें, लेकिन कोई लाभ नहीं मिला। सही हो जाता है, दवा बंद करो तो फिर हो जाता है।
हम्म
ठीक है,
जी,
देखिए एक एक आता है नमक जैतून, याद रखें नमक जैतून हम आसान भाषा में कहते हैं, वैसे इसे रसायन जैतून कहते हैं, नमक जैतून कहते हैं, एस्टेक जैतून कहते हैं। ये बिल्कुल नमक जैसा ही होता है देखने में, जैसे पिसा हुआ नमक होता है, लेकिन ये नमकीन नहीं होता। ये स्किन रोगों के लिए रामबाण कहलाता है। ये ले लीजिए सौ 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 दो सौ ग्राम, और एक चुटकी सुबह, एक चुटकी शाम। ये चुटकी में जितना आता है ऐसे ही खा लें या तो या पानी में मिलाकर और सुबह शाम ले लिया करें, आपका ये रोग ठीक होना मुमकिन है।
आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका।
अनिल जी स्वागत है आपका। आवाज़ मिल रही है आपको?
हाँ
अगर आवाज़ मिल रही है तो टीवी का वॉल्यूम प्लीज़ कम कर लीजिए।
हाँ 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 बोलिए।
सवाल करिए, सवाल करिए।
हम कह रहे हैं ठंडी जब आता है तो हमको बराबर सर्दी खांसी का और बुखार का रोग आ जाता है हर साल।
उम्र क्या है आपकी?
पचास।
पचास। जी।
हाँ देखिए, जो लोग भी ठंडी प्रवृत्ति के हैं या हम आसान भाषा में कहते हैं खून में सर्दी होती है जिसके, या मेडिकली लैंग्वेज में कहेंगे कि रोग प्रतिरोधक क्षमता जिनमें कम होती है, इम्यूनिटी की कमी जिनमें होती है, उनको ये परेशानी रहती है। तो बहुत इलाज करा लिया, सब दवाएं खा ली, जब बीमार पड़ते जब भी दवा खाते हैं, लेकिन इसका एक मुस्तकिल इलाज भी है कि सर्दी कितनी हो जाए आपको कुछ ना हो तो इम्यूनिटी बढ़ानी पड़ेगी। एक इम्यूनिटी की दवा माजून आर केयर अगर पाँच छः महीना लगातार इस्तेमाल की जाए। खाने का तरीका यह है माजून आर केयर का, एक चम्मच सुबह खाली पेट गर्म पानी से लें, एक चम्मच रात को, और खट्टी चीज़ें छोड़ दें। और अगर लगातार पाँच छः महीने लिया जाए तो ऐसे रोगियों का रोग मुक्त होना मुमकिन है।
लखनऊ से हैं नेक्स्ट कॉलर अभिषेक, स्वागत है आपका।
हेलो जी, मेरा मेरा प्रश्न है कि मेरी आँखों मेरा प्रश्न है कि मेरी आंखों की रोशनी बहुत कम हो गई है, तो मैं क्या ऐसा करूं कि मेरी वो वापस आ जाए?
हाँ जी। हम्म एज क्या है आपकी?
जी तेरह साल।
बेटा क्या बताया डॉक्टर ने, कुछ बताया आपको आंखों के डॉक्टर ने?
जी डॉक्टर ने तो मेरे को यही बताया है कि मैं एक दिखाया था काफ़ी महीने पहले, तो एक दवा दे दी मेरे को, और उसके बाद अभी तो मैं गया नहीं डॉक्टर को दिखाने, तो मैंने आपका टीवी ऐड देखा तो मैंने सोचा मिला के बात करूँ आपसे।
ठीक है, अच्छा आप अपने डॉक्टर की भी बातें मानिए, उनकी भी दवा खाना, लेकिन
अच्छा।
एक गाजर का जूस रोज़ाना आपको पीना है, और अगर खाली पेट पिए तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन बच्चे लोग उसका गाजर का जूस ज़्यादा पसंद नहीं करते। तो आपको ये करना है कि वो गाजर के जूस में कुछ मिला लें, शक्कर वगैरह, तो बहुत अच्छा हो जाता है। और वो जूस आप फ्रिज में रख दें पहले, और फिर फ्रिज में रखने के बाद उसके एक डेढ़ घंटे बाद ये जूस पिएं, तो इसमें एक जायका आ जाता है और बहुत खुशबू आ जाती है। एक एक गाजर का जूस रोज़ाना पी लिया करिए, आपको बहुत फ़ायदा मुमकिन है।
बिहार से हैं अगले कॉलर दुर्गा सिंह जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
जय हिंद। बताइए क्या सवाल है?
आ, सवाल है हकीम साहब, हम आपका गोंद सिया खा रहे हैं,
हम्म
हम्म
बहुत ज्यादा फायदा मिला हमको, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ।
अरे बहुत नवाजिश, शुक्रिया, करम, मेहरबानी, आपने भी हमें फीडबैक दिया। आज तो सब हमारा हौसला बढ़ा रहे हैं। और कोई सेवा हो तो बता दीजिए। बहुत मुबारक।
जी जी, सेवा और है। आ, आपका ये सिरका मैं पी रहा हूँ
हम्म
हम्म
हकीम साहब,
जी जी
इसमें पहले तो मंगाया था जिसमें आप ये नुस्खा नहीं बताए थे, अदरक का रस, लहसुन का रस और नींबू का रस।
हम्म
ठीक है।
एक एक बोतल तो बिना वैसे पी गए बिना रस का, अब दूसरा बोतल है जिसको शुरू कर कर रहे हैं, किए हैं कल से, उसमें तीनों रस मिलाए हैं।
हम्म
जी, उसको कल से शुरू कर रहे हैं। तो कैसे गर्म पानी से लें कि ठंडा पानी से लें, खाना खाने के बाद लें?
ठीक।
आ, दूसरी बात है, दूसरी और दूसरा क्वेश्चन है, आ, सुस्ती शरीर में थोड़ा महसूस करते हैं।
हम्म ठीक है। अच्छा देखिए, पहले तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार कि आपने सही पोजीशन जाहिर की, आपको गोंद सियाह ने फ़ायदा किया। देखिए यही मैं कहता हूँ कि गोंद सियाह असली मिल जाए, और हमसे आपको शिकायत रहती है कि हम ज़रा लेट कर देते हैं, जब तक हमारे पास असली नहीं होता हम भेजते ही नहीं। आपकी दो बातें हम सुन लेते हैं, आपकी बुराई सुन लेते हैं, लेकिन हम हमारे पास असली नहीं होता तो हम भेजते ही नहीं। और ये गोंद सियाह और ये सिरका, ये दुबई गवर्नमेंट तक ने इसको पास कर दिया, इतनी ज़रूरत है लोगों को, और हिंदुस्तान में ही हम नहीं दे पाते और दुबई तक ने से डिमांड आती है। और इसे आप शुरू कर दीजिए, तीन तीन चम्मच दो से तीन बार ले सकते हैं खाने के बाद, दो बार लेना शुरू करें नाश्ते के बाद, और ऐसी पी लें और फिर पानी पी लें। ये सुस्ती को तो ख़त्म कर देता है, क्योंकि ये खून का कोलेस्ट्रॉल कम कर देता है। जैसे बच्चों का खून पतला होता है ना, तो वो दिन भर कूदते फांदते फिरते हैं और उन्हें कोई थकन नहीं होती। ऐसे ही हमारा खून बच्चों की तरह हो जाता है, बहुत ज़्यादा एक्टिव। तो ये सुस्ती तो ये खुद ही आपकी दूर कर देगा, मेरी ऐसी उम्मीद है। और बहुत मुबारक। और आपसे मेरा एक निवेदन है, जिन चीज़ों से आपको फ़ायदा हुआ है उन चीज़ों का प्रचार प्रसार करिए अपने फैमिली में, दोस्तों में और रिश्तेदारों में, अपने मोहल्ले में। हमारे कई महिलाएं और कई दोस्त, जेंट्स दोस्त, जैसे आप अगर प्रोग्राम देख रहे हैं तो कर्नल वर्मा सबको बताते हैं और सबको फ़ायदा पहुंचाते हैं। ये एक सेवा है जिसका पुण्य आपको बाद में मिलेगा। जब हम भगवान को प्यारे हो जाते हैं जब हमें बड़े पुण्य की ज़रूरत है, सवाब की। तो मेरी सबसे अनुरोध है कि जो लोग मेरे बताए हुए नुस्खे से फ़ायदा उठाएं, उसका प्रचार प्रसार करें, उसकी शक्ल देख लें, उसकी फ़ोटो खींच लें कैसा होता है, और लोगों को बताएं कि ऐसा होता है। कोई लोग नक्कालों के चक्कर में ना आए, तो इसलिए उसका फ़ोटो खींच के उनको बताएं अपने सब रिश्तेदारों को। एक आदमी अपने सौ से दो सौ लोगों के दरमियान रहता है, रिश्तेदार, साला साली और बहुत रिश्तेदार पड़ोसी, तो ताकि लोगों को ऐसा ही फ़ायदा मिल सके जैसा आपको मिला है। इसलिए ये ज़रूर करिए, भगवान बहुत खुश होगा।